हर कठिनाइयों में तुझे और आगे बढ़ना है, तुम रुक क्यों गए, तुझे तो अभी और कुछ पढ़ना है। तो स्वागत हमारा यूट्यूब चैनल में। देखिए आज के इस वीडियो में देखेंगे Class 9 का जो आपका 28 जून को जो आपका एग्जाम होगा Social Science यानी सामाजिक विज्ञान का, उसका आज हम लोग जो मोस्ट VVI सब्जेक्टिव प्रश्न को आज के इस महा एपिसोड वीडियो में देखने वाले हैं, जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाएगा। इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। और आज के इस महा एपिसोड के वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और जैसा जैसा प्रश्न है सभी प्रश्नों को अच्छी तरह से देखिएगा, क्योंकि आज के इस महा एपिसोड का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और आपका जो Social Science का एग्जाम जो है 28 जून को सेकंड सीटिंग में लिया जाएगा, उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपका जो एग्जाम का जो पैटर्न रहेगा सेम आपका जो इसी वीडियो की तरह पैटर्न रहने वाला है, ठीक है। तो वीडियो पर अंत तक बना रहेगा, जैसे जैसा प्रश्न बता रहे सभी प्रश्नों को, हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिएगा। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि आपका इस वीडियो से अधिक से अधिक प्रश्न आपका एग्जाम में पूछा जाएगा। और आपको जो सिर्फ एक काम करना है, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए हम लोग प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। और आपका जो पहला प्रश्न पूछता है कि जो आपका नासिक पार्टी का संस्थापक कौन था, ठीक है। तो नासिक पार्टी का संस्थापक कौन था, सीधा आंसर में लिखिएगा हिटलर, ठीक है। हिटलर इसका जो नासिक पार्टी का संस्थापक था। आगे बढ़िए, आपका जो नेक्स्ट प्रश्न पूछता है 2 नंबर का कि झूम या घुमांतु खेती किसे कहते हैं, ठीक है। झूम या घुमांतु खेती किसे कहते हैं, तो इसका थोड़ा बेसिक समझ लीजिए। बेसिक समझने पर आप खुद एग्जाम में लिख कर आएंगे। तो झूम या घुमांती खेती उस खेती को कहते हैं जिसमें जो व्यक्ति जो है एक जगह से दूसरी जगह घूम घूम कर खेती करता है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर खेती करता है, झूम या घुमांतु खेती कहते हैं। अपना लाइन में उत्तर लिखिएगा, अपना भाषा में कोई दिक्कत नहीं है। और थोड़ा यहाँ पर देख लीजिए क्या लिखा है इसको भी, ठीक है। तो देखिए आपको जो यहाँ से थोड़ा सा कट करना है और इसमें आगे जोर देना है कि झूम या घुमांतु खेती एक आदिम प्रकार की कृषि है जिसमें पहले वृक्षों तथा वनों को काटकर उन्हें जला दिया जाता है और साफ की गई भूमि को पुराने उपकरणों लकड़ी के हलों से जुताई करके बीज बो दिए जाते हैं और फसल पूर्णतः किस पर, प्रकृति पर निर्भर होती है और जो उत्पादन बहुत कम होता है। तो झूम या घुमांतु खेती जो इसका मतलब क्या हो गया, तो इसका मतलब वही है कि जहाँ मतलब एक जगह से दूसरे स्थान जब आप खेती करेंगे तो उस स्थान पर मान चलिए जंगल है, ठीक है, जंगल है, तो जंगल को हटाने के लिए वहाँ के वृक्षों को काटने पड़ेगा, वनस्पतियों को काटने पड़ेगा और उन्हें साफ सुथरा करने के लिए उन्हें जला दिया जाएगा। और जलाने पर साफ सुथरा की गई भूमि पर आप जो है उन्हें जुताई करिए, वहाँ बीज बोइए, उसके बाद जो है जो फसल किस पर निर्भर होगा तो प्रकृति पर। और ऐसे जगह में जो आपका फसल बहुत कम उगता है, यानी बहुत इसका उत्पादन बहुत कम होता है, क्योंकि आपको जो है इस खेती पर समझ में आ गया था कि फसल इस पर अच्छा उगता है और दूसरे पर जाते हैं तो समझ में नहीं आता कि इसका जो फसल कैसा होगा, इसलिए इसमें उत्पादन कम था, ठीक है।
आगे बढ़िए आपका जो तीन नंबर का प्रश्न है कि निर्धनता की परिभाषा लिखे, ठीक है। तो निर्धनता का अर्थ देखिए यहाँ से थोड़ा सा रासायनिक कर लीजिए, ठीक है। निर्धनता का अर्थ उस प्रक्रिया से है जिसमें मनुष्य अपने जीवन की आधारभूत या बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम नहीं हो पाता, ठीक है। तो जो व्यक्ति आधारभूत या बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता है, जो ये आपका जो बुनियादी आवश्यकता कौन चीज़ होगा, तो इसमें आपका जो कपड़ा आ जाएगा, मकान आ जाएगा और रोटी आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें जो भी व्यक्ति अपने जीवन में पूरा नहीं कर पाता है, निर्धनता रेखा के नीचे या निर्धनता की परिभाषा में कहलाता है। आगे बढ़िए चार नंबर प्रश्न जो आपको पूछता है कि भूखमरी से आप क्या समझते हैं, ठीक है। भूखमरी से आप क्या समझते हैं, इसका उत्तर हो जाएगा विटामिन, पोषक तत्वों और ऊर्जा अंतर्ग्रहण की गंभीर कमी को भूखमरी कहते हैं या कुपोषण का सबसे चरम रूप है। तो भूखमरी उसी को कहेंगे जिसका पास विटामिन नहीं है, पोषक नहीं है, तत्व नहीं है, ऊर्जा अंतर्ग्रहण नहीं है, और यह भूखमरी जो है यह कुपोषण का सबसे चरम रूप रहता है, यानी इसमें जो व्यक्ति जो है बहुत अधिक रोगी के कारण हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़िए पाँच नंबर प्रश्न की ओर, जितना भी प्रश्न बता रहे सभी को अच्छी तरह से देखिए, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, जहां भी दिक्कत होता है कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। आगे देखिए पांच नंबर पूछता है आपका कि भारतीय संविधान के द्वारा नागरिकों को कितने प्रकार के मौलिक अधिकार प्राप्त है। तो भारत संविधान द्वारा नागरिकों को छह मौलिक अधिकार प्राप्त है। छह का नाम एकदम पॉइंट वाइज पॉइंट लिखिएगा एकदम मस्त से, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट हो जाएगा समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधित अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। टोटल आपका छह मौलिक अधिकार है, इसको रट लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए आपका छह नंबर प्रश्न की ओर की आदर्श आचार संहिता क्या है। आदर्श आचार संहिता क्या है, उत्तर हो जाएगा आदर्श चुनाव आचार संहिता असल में चुनाव आयोग की ओर से राजनीतिक दलों और अभ्यर्थी के मार्गदर्शन के लिए जारी दस्तावेज है, ठीक है। तो आदर्श चुनाव आचार यही संहिता, जो संहिता यह है कि जितना भी जो आपका चुनाव आयोग है, राजनीतिक दल है, इसका जो मार्गदर्शन के लिए इसको दस्तावेज किया जाता है। और नेक्स्ट प्रश्न आपका सात नंबर के प्राकृतिक वनस्पति का क्या अर्थ है, ठीक है। प्राकृतिक वनस्पति का क्या अर्थ है, इसका उत्तर हो जाएगा कि प्राकृतिक वनस्पति का मतलब है वह वनस्पति जो मनुष्य द्वारा विकसित नहीं की गई या मनुष्य से जो मदद की जरूरत नहीं है और जो जो कुछ भी पोषक तत्व इन्हें चाहिए जो प्राकृतिक वातावरण से ले लेते हैं। यानी इसमें प्राकृतिक वनस्पति का यही अर्थ निकलता है कि ऐसा वनस्पति जो मनुष्य के बिना सहायक हुए, सीधा किस पर डिपेंड हो तो नेचुरल यानी प्राकृतिक पर डिपेंड हो, इसमें मनुष्य का कोई भी सहायक मदद नहीं होगा, यही आपका प्राकृतिक वनस्पति कहलाएगा, ठीक है।
आगे देखिए आपका जो आठ नंबर का प्रश्न है कि नासीवाद के मुख्य विशेषता क्या थी, ठीक है। तो उत्तर हो जाएगा नासीवाद के अनुसार राज्य जो है सबसे ऊपर है, राज्य क्या तो सबसे ऊपर है, और इसमें जो लोग जो है राज्य के लिए, ठीक है, लोग जो है किसके लिए, राज्य के लिए, और राज्य जो है लोग के लिए नहीं है, मतलब जो है राज्य ना कि जो है लोग, राज्य जो है लोगों के लिए, लोग जो है राज्य के लिए है और राज्य जो है लोगों के लिए नहीं है। नासीवाद लोकतंत्र तथा समाजवाद को जड़ से मिटा देना चाहता था, ठीक है। आपका इसमें आप देखिए खंड बा स्टार्ट होता है लघु उत्तरीय प्रश्न, और ये आठ नंबर का जो प्रश्न है ये भी आपका जो खंड बा का प्रश्न है, ठीक है। ऊपर नीचे हो गया, कोई दिक्कत नहीं लीजिएगा, आगे बढ़िए, हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जहाँ समझ में नहीं आता कमेंट में जरूर बताइएगा। नौ नंबर का प्रश्न है कि वनों का जीविका से किस प्रकार का संबंध है, तो वनों को जीविका से किस प्रकार का संबंध है, तो उत्तर हो जाएगा वनों की हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। वन बाढ़ तथा भूमि कटाव से रोकथाम करता है। वनों से हमें कई प्रकार के खाने सामान मिलते हैं, खाने के सामान मिलते हैं। मतलब जो वन जो हमारे जीवन का आधारभूत कहें तो बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है हमारे जीवन में। और ये जो जब बाढ़ आता है घर में, जब जगह गांव में जब भी बाढ़ आता है तो ये जो वन जो जंगल जो है इसके रोकथाम करता है, कुछ पानी को रोक लेता है और इससे हमें जो है कुछ खाने पीने का सामान मिलता है, ठीक है। आगे बढ़िए, वनों के कई प्रकार के पशु पक्षी रहते हैं, वन नहीं रहने पर पशु पक्षी विलुप्त हो जाएंगे, सही बात है। अगर जंगल ही नहीं रहे तो पशु पक्षी रहेगा कहाँ, ठीक है। आगे बढ़िए दस नंबर प्रश्न की ओर, निर्धनता रेखा में समय और स्थान के साथ परिवर्तन होता, उदाहरण के साथ कथन का समर्थन करे। उत्तर हो जाएगा जो लोग अपनी बुनियादी सुविधाएं जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, ये भी मैंने बताया कि ज़रूरत को भी नहीं पूरा कर पाता है, उसे निर्धनता रेखा से नीचे माना जाता है। पर समय और यहाँ लिख दीजिएगा स्थान, ठीक है, समय और स्थान के साथ इस रेखा में परिवर्तन होता है क्योंकि हर जगह हर जगह अलग अलग लोग जो है रहते हैं, तो ठीक है। जिसके पास जो है रोटी, कपड़ा, मकान जो है अपने आधारभूत बुनियादी आवश्यकताओं को पूर्ति नहीं कर पाता है, निर्धनता रेखा का नीचे रहता है और इसे माना जाता है। और हर जगह अलग अलग जगह पे लोग रहते हैं समय और स्थान के परिवर्तन के साथ, ठीक है। आगे बढ़िए आपका ग्यारह नंबर का प्रश्न हो जाएगा, कौन लोग खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हो सकते हैं, ठीक है। कौन लोग जो है खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हो सकते हैं, तो इसका उत्तर में आप लिखिएगा कि निम्न लोग जो है खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त है, ठीक है। कौन लोग है, तो पहला पॉइंट में लिखिएगा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े जाति के कुछ वर्गों जिनके पास भूमि नहीं होती है या फिर भी भूमि की उत्पादकता बहुत कम होती है, वे खाद्य की दृष्टि से शीघ्र असुरक्षित रहते हैं। मतलब जितना भी अनु-, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जितना भी है और अन्य पिछड़ी जातियाँ, इसके पास भूमि नहीं होता, ठीक है, ज़मीन नहीं होता है, जिसके कारण जो ये क्या है खाद्य सुरक्षा से ग्रस्त है। अगर इनके पास ज़मीन होता, भूमि होता तो ये अपने खेती कर कर ये खा पी सकते थे, लेकिन इनके पास भूमि नहीं है तो ये खाद्य सुरक्षा से अधिक ग्रस्त हो गए, ठीक है।
आगे बढ़िए, नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा आपका, वे लोग भी खाद्य के दृष्टि से सर्वाधिक असुरक्षित होते हैं जो प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित है, जिन्हें काम की तलाश में दूसरी जगह जाना पड़ता है, ठीक है। कौन लोग जो है खाद्य सुरक्षा से और ग्रस्त है? तो देखिए इसमें आपको जो प्राकृतिक आपदा मतलब आ गया, जैसे बाढ़ आ गया, सुनामी आ गया, जिसके कारण उनका जो फसल बर्बाद हो गया, ठीक है। मान चलिए किसी के पास ज़मीन है, ज़मीन में खेती किया, खेती के अनुसार फसल उगाया, फसल उनका जो बर्बाद हो गया प्राकृतिक आपदा के अनुसार, और उनका जो फसल था बर्बाद हो गया, और काम की तलाश में दूसरी जगह जाना पड़ता है। अगर काम नहीं करेंगे तो वो खाएंगे क्या, और ऐसे लोग जो है खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त होते हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, तीन नंबर का पॉइंट हो जाएगा आपका, खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त आबादी का बड़ा भाग गर्भवती तथा दूध पिला रही महिला तथा पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों का है, ठीक है। यह सभी खाद्य सुरक्षा से बहुत अधिक ग्रस्त हैं। आगे बढ़िए, नेक्स्ट प्रश्न बारह नंबर की, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में बताइए। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार क्या है, इसका आयोग कब हुआ, इसका गठन कब हुआ, इसके बारे में बताना है। उत्तर हो जाएगा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है जिसकी स्थापना मानव अधिकार जो है संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तैंतीस तिरानवे के प्रावधान के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को की गई या संविधान द्वारा दिए गए मानवाधिकार जैसे जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और समानता का अधिकार आदि की रक्षा करता है और उनके प्रहरी के रूप में कार्य करता है, ठीक है। तो देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार जो आपका 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को ये जो है आपका जो स्थापना किया गया जिसके मा, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के द्वारा, ठीक है। और इस मानव के जीवन के अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार है, और ये सभी जो अधिकार जो रक्षा करता है और इनका प्रहरी के रूप में कार्य करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपका तेरह नंबर पूछता है कि भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव की क्या क्या चुनौतियाँ, ठीक है। निष्पक्ष चुनाव की क्या क्या चुनौतियाँ भारत में, ठीक है। उत्तर हो जाएगा स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए चुनौतियाँ भारत में जो है स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की चुनौतियां में शामिल कौन कौन शामिल है। पहला हो जाएगा उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों की धन शक्ति, राजनीतिक मैदान में प्रवेश करने वाले जो आपराधिक तत्व, परवार्जनिक राजनीतिक नीतियों को और जो व्यवहार में पार्टियों का समर्थ समानता, नुकसान, छोटे दल और निर्दलीय उम्मीदवारों का नुकसान। ये सभी पांच पॉइंट आपका किससे संबंधित है, तो निष्पक्ष चुनाव की चुनौतियां ये सभी, ठीक है। तो देखिए आपका जो नेक्स्ट प्रश्न है चौदह नंबर पूछता है कि भारत में वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है क्यों, ठीक है। पूर्व से पूर्व इधर हो गया, पूर्व से लेकर पश्चिम की ओर जो इसका जो वर्षा की मात्रा क्यों घटती है भारत में बताना है। तो देखो प्रायद्वीपीय भारत की आकृति त्रिभुजाकार है जिसके कारण मानसून दो दो भागों में बांटा गया। तो आपका जो भारत ये प्रायद्वीपीय भारत है, ठीक है, और इसका जो आकार है त्रिभुजाकार है, जो नीचे का आकृति इसको देखेंगे तो ऐसा है जो कि तीन और समुद्र से घिरा है और इसके कारण मानसून दो भागों में बांटा गया है। पहला हो जाएगा अरब सागर शाखा और दूसरा हो जाएगा बंगाल की खाड़ी शाखा, ठीक है। आगे बढ़िए, इसमें क्या लिखा है कि आर्द्रता से युक्त बंगाल की खाड़ी शाखा तीव्र गति से उत्तर और पूर्व में प्रवेश करती है और वहाँ पर स्थित पहाड़ियों से टकराकर घनघोर वर्षा प्रदान करती है। यहाँ ऊंचे पर्वत है जिसके कारण मानसून पवनें पश्चिम में गंगा के मैदान की तरफ मुड़ जाती है। जैसे जैसे ये पवनें पश्चिम की तरफ बढ़ती है वैसे वैसे इनकी आर्द्रता कम हो जाती है। यही कारण है कि उत्तर में पूर्व से पश्चिम की ओर जो वर्षा की मात्रा घटती है। तो क्या कारण था, जितना भी आपका जो बंगाल की खाड़ी जो है, आपका जो आर्द्रता से युक्त बंगाल की खाड़ी तीव्र से गति करता है और ये उत्तर से लेकर पूर्व की ओर जो प्रवेश करता है ऐसे, ठीक है, ऐसे वाला आपको प्रवेश करता है और ये आपका जो टकरा कर, किससे टकरा कर, पहाड़ियों से टकरा कर घनघोर वर्षा प्रदान करता है, यानी बहुत भारी मात्रा में वर्षा होता है और जिसके कारण यह मानसून जो पश्चिम की ओर जो गंगा के मैदान की तरफ मुड़ जाती है। यही कारण है वैसे वैसे जब जब आर्द्रता इसका कम हो जाती है तब वही कारण था कि पूर्व से पश्चिम की ओर इसका जो वर्षा की मात्रा घटती है, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो खंड सा आ गया कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, इसमें टोटल आपको पांच प्रश्न पूछेगा, तीन को का उत्तर देना सिंपल से एक प्रश्न पर पांच नंबर, सभी को अच्छी तरह से देखिएगा, ठीक है। तो देखिए आपका जो आपका जो पंद्रह नंबर का प्रश्न पूछता है कि नाज़ियों ने जनता पर पूरा नियंत्रण हासिल करने के लिए कौन कौन से तरीके अपनाए, ठीक है। पहला हो जाएगा हिटलर ने लोकतांत्रिक शासन की संरचना एवं संस्था को समाप्त करना शुरू कर दिया। आगे बढ़िए आपका जो नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा जर्मन संसद में हुए रहस्यमय अग्निकांड से उनका जो रास्ता आसान हो गया। अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस को जारी आदेश के माध्यम से अभिव्यक्ति, प्रेस एवं सभा करने की आज़ादी को छीन लिया गया। नेक्स्ट आपका पॉइंट हो जाएगा तीन मार्च उन्नीस सौ तैंतीस को जर्मन में प्रसिद्ध विशेषाधिकार अधिनियम के माध्यम से तानाशाही स्थापित हो गया। चौथा हो जाएगा ट्रेड यूनियन पर पाबंदी लगा दी गई और पांचवा हो जाएगा अर्थव्यवस्था, मीडिया, न्यायपालिका और सेना पर, राज सेना पर राज ने पूरा तरह से नियंत्रण कर लिया था। पूरे समाज को नित्या के हिसाब से नियंत्रित व्यवस्थित करने के लिए सुरक्षा दस्ते गठित किए। टोटल आपका छः पॉइंट था, ठीक है, तो छः को अच्छी तरह से देख लीजिए। आगे बढ़ते हम लोग जो नेक्स्ट आपका सोलह नंबर का प्रश्न है कि निम्न पर टिप्पणी डालिए, यानी निम्नलिखित पर जो आपको कुछ जो इसका व्याख्या करना है तो न्यूनतम समर्थित मूल्य इसका आपको बताना है, ठीक है। तो न्यूनतम समर्थित मूल्य वह मूल्य है जो सरकार किसानों के लिए तय करती है। कौन तय करता है? सरकार जो किसानों के लिए तय करती है। और जब भी भारतीय खाद्य निगम अधिवेश उत्पादन वाले राज्यों में किसान से गेहूं और चावल खरीदता है तभी किसानों को उनकी फसल के पहले से घोषित की गई कीमतें जो है दी जाती है। इस मूल्य को न्यूनतम समर्थित कीमत कहते हैं। मतलब कि जो आपका भारतीय खाद्य निगम जो है जब किसानों से अनाज खरीदता है, ठीक है, मान चलिए गेहूं और चावल सबसे ज़्यादा खरीदता है और जिसमें किसानों को वही कीमत दिया जाता है जो कि पहले से दिया जा रहा है, और ऐसे में किसान को बहुत घाटा होता है और इस मूल्य को न्यूनतम समर्थित मूल्य कहते हैं। आगे बढ़िए आपका ख नंबर की बफर स्टॉक पर कुछ टिप्पणी डालिए, ठीक है। तो बफर स्टॉक एक प्रणाली या योजना है जो अच्छी फसल के समय कीमतों को एक निश्चित सीमा से नीचे गिरने से रोकने के लिए स्टॉक खरीदती है और स्टोर करती है, ठीक है। तो बफर स्टॉक क्या हो जाएगा, एक प्रणाली योजना है जो कि जो है मान चलिए किसी किस, किसी भी समय फसल अधिक उगता है, किसान के पास फसल ज़्यादा ज़्यादा उग जाता है, जिसके कारण उसका जो मूल्य जो है दाम जो है नीचे गिरने लगता है। इसी कारण बफर स्टॉक का निर्माण हुआ है, जिसके कारण जो इसमें जो है फसल को अच्छी तरह से सुरक्षित रखा जाता है और इसका जो जो दाम जो है नीचे गिरने से रोका जाता है, ठीक है। आगे बढ़िए नंबर निर्गम कीमत। तो जब सरकार द्वारा कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज वितरण किया जाता है तब जो है उस कीमत को निर्गम कीमत कहते हैं, ठीक है। निर्गम कीमत समझ गए। जब सरकार जो है किसान से राशन मतलब जो है चावल और गेहूं खरीदती है, ठीक है, और चावल और गेहूं को जब ये राशन दुकान यानी कोटा में पहुंचाते हैं, जिसको जिसमें मान चलिए कोई भी गरीब के पास राशन कार्ड है, राशन कार्ड कोई भी गरीब के पास है तो वो जो है राशन कार्ड जो लेकर कोटा जाता है, यानी राशन को दुकान में जाता है, जब उसे कुछ राशन दिया जाता है और जो एक से दो रुपये भाव वहाँ से लिया जाता है, उसी को कहते हैं निर्गम कीमत, ठीक है। आगे बढ़िए सत्रह नंबर प्रश्न की ओर की आपका जो भारत संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारियों की व्याख्या करें। उत्तर हो जाएगा आपका कि पहला देखिए समानता का अधिकार, ठीक है, समानता का अधिकार, इसका अर्थ है संविधान भारत में जाति, वर्ण, जन्म, नस्ल, लिंग, आज जो जन्म स्थान आदि आधार पर राज्य किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करेगा। समानता का अधिकार में यही बताया गया है कि जितना भी भारत के जाति पूर्ण जन्म लिया है, नस्ल, लिंग हो, किसी भी जाति से उनका जो भेदभाव आपस में नहीं किया जाएगा, सभी को एक समान समझा जाएगा संविधान के मौलिक अधिकारियों के तहत, ठीक है। आगे बढ़िए दो नंबर का आपका हो जाएगा कि स्वतंत्रता का अधिकार, भारत के सभी नागरिकों को विचार प्रकट करने, भाषण देने और जो अपने तथा अन्य व्यक्ति के विचारों को प्रकट की स्वतंत्रता प्राप्त, शांतिपूर्ण और बिना किसी शास्त्रों के सभा जुलूस या प्रदर्शन आयोजित करने की स्वतंत्रता प्राप्त है। यानी कोई भी काम करे उसे उसे जो है स्वतंत्र पूर्वक किया जाना चाहिए किए और करने के लिए जो मौलिक अधिकारियों में संविधान द्वारा किया गया है, ठीक है। और देखिए आपका जो तीसरा हो जाएगा शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। इस अधिकार के तहत कोई भी व्यक्ति किसी का शोषण नहीं करता है, जैसे क्या हो जाएगा हरिजनों, स्त्रियों और भूमिहीन किसानों का, कृषकों का जो है शोषण नहीं किया जा सकता, ठीक है। आगे बढ़िए चार नंबर का पॉइंट है कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यहाँ प्रत्येक व्यक्ति को अपना धर्म का प्रसार कर, प्रचार प्रसार करने का अधिकार प्राप्त है। कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है, उसे अपना धर्म चुनने का अधिकार है। अगर आप किसी भी धर्म से हैं और दूसरे धर्म में जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं बेफिक्र, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो पाँच नंबर का पॉइंट हो जाएगा संपत्ति का अधिकार। तो भारतीय संविधान द्वारा जो नागरिक को संपत्ति का अधिकार दिया गया है, किसी भी व्यक्ति को उसके संपत्ति से अलग नहीं किया जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो छह नंबर का पॉइंट हो जाएगा संस्कृति तथा शिक्षा संबंधित अधिकार, ठीक है। तो भारत के सभी नागरिकों को संस्कृति और शिक्षा संबंधित अधिकार प्रदान किए गए हैं। नागरिकों के प्रत्येक वर्ग को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार प्राप्त है, ठीक है।
सात नंबर हो जाएगा, ये आपका आखिरी जो आपका मौलिक अधिकार है, संवैधानिक उपचार का अधिकार। इस अधिकार का अर्थ यह है कि नागरिक अपने अपने अधिकार को लागू लागू करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय की शरण ले सकता है। किसी भी संवैधानिक उपचार में जो ये संविधान द्वारा जो है आपका मौलिक अधिकार दिया गया है, अगर इसके उल्लंघन कोई भी व्यक्ति इसका उल्लंघन करता है तो आप इसके कार्रवाई के लिए सर्वोच्च न्यायालय से उच्च न्यायालय के जा सकते, यानी जा सकते, शरण ले सकते, जा सकते, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़िए आपका जो अठारह नंबर का प्रश्न हो जाएगा, शीत ऋतु की अवस्था एवं उनकी विशेषता बताएं, ठीक है। तो शीत ऋतु की अवस्था एवं उनकी विशेषता निम्नलिखित है, ठीक है। तो पहला हो जाएगा आपका कि दिन गर्म और जो है रात ठंडे। तो शीत ऋतु के समय दिन गर्म होता है, थोड़ा सा जब आपका सूर्य उगता है तो इसमें थोड़ा सा दिन जो है गर्म होता है और रात इसका जो बहुत ठंडी होती है, ठीक है। शीत ऋतु जो आपका नवंबर से आरंभ होकर फरवरी तक रहता है, जो कि आपका अभी खत्म हो चुका है। तीन नंबर हो जाएगा सही आपका, देखिए यहाँ शीत लिखे है, ठीक है। शीत ऋतु में तापमान दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर घटता है। जब दक्षिण से उत्तर ऊपर जाता है, नीचे से जब ऊपर जाता है तब इसका जो तापमान जो है घटता है, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो चार नंबर हो जाएगा, भारत में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें प्रवाहित होती है, इनके कारण कुछ मात्रा में वर्षा तमिलनाडु के जो है तट पर होता है, ठीक है। आगे बढ़िए आपका जो पाँच नंबर का हो जाएगा कि शीत ऋतु में आसमान साफ, तापमान तथा आर्द्रता कम कम और पवनें शिथिल तथा परिवर्तित होती है। छठा हो जाएगा आपका कि यह कम दाब वाली प्रणाली भूमध्य सागर के ऊपर उत्पन्न होती है, तब भारत में प्रवेश करती है और परिणाम स्वरूप शीतल आकाश में वर्षा होती है तथा पर्वतों पर हिमपात होता है, ठीक है। ये आपका टोटल अठारह यहाँ करा गया। और उन्नीस नंबर में आपका जो एक मैप पूछेगा, ठीक है, जो कि पाँच नंबर का रहेगा। तो मैप का जो है वीडियो अपलोड हो चुका है, ठीक है, मैप का वीडियो अपलोड हो चुका है। वो आप जो है यहाँ से प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। आपको जो एक प्लेलिस्ट दिख रहा है स्क्रीन पर, उसको आप क्लिक करिए, वहाँ से मैप का वीडियो आप देख सकते हैं। तो मैप का वीडियो जो है उसी में ये प्रश्न को आप देख लीजिएगा। तो इसी के साथ आपका जो इस महा एपिसोड वीडियो यहाँ से समाप्त हुआ, जो कि एपिसोड नंबर जीरो जीरो टू था, ठीक है। और इससे पहले जो एपिसोड नंबर था वो भी आपका जो स्क्रीन पर दिख रहा है, तो उसे भी आप क्लिक कर कर देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ से दिक्कत होता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा।